हेलो बच्चों, स्वागत है इस वीडियो में क्वार्टरली एग्जाम 2023-24 के लिए, class 9th के लिए, इंग्लिश के लिए आपको किस प्रकार से क्वेश्चन पेपर का पैटर्न रहने वाला है। सेक्शन बी में आपके एप्लीकेशन लेटर्स जो आते हैं और सेक्शन सी के अंतर्गत जो आपके फिल इन दी ब्लैंक्स आते हैं, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो सभी क्वेश्चंस को एक एक करके कंप्लीट कीजिए, आंसर मैंने साथ में बता रखे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आपका जो पेपर आता है वो 80 नंबर का आता है, ठीक है, और समय आपको 3 घंटे दिया जाता है, आप सबको पता है पहले से ही है। ठीक है, तो देखिए सेक्शन बी के अंतर्गत जो क्वेश्चंस आते हैं वो किस प्रकार से आते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, write an application to the principal of your school asking 3 days leave as you are ill. मतलब तुम बीमार हो, अपने प्रिंसिपल को, अपने स्कूल के प्रिंसिपल को एक एप्लीकेशन लिखना है कि आप बीमार हैं, आप स्कूल नहीं आ सकते। तो देखिए सबसे पहले आपको लिखना पड़ता है टू द प्रिंसिपल गवर्नमेंट, यहाँ पर स्कूल का नाम, अपने स्कूल का नाम लिख सकते हैं, गवर्नमेंट हाई सेकेंडरी स्कूल, जो भी स्कूल का नाम है वो आप अपने हिसाब से लिखेंगे। सब्जेक्ट लिखना होता है, सब्जेक्ट में grant of 3 days leave due to sickness. ठीक है, 3 डेज लीव, 3 दिन की छुट्टी के लिए आप लिख रहे हैं ड्यू टू सिकनेस, सिकनेस मतलब होता है बीमार। ठीक है, उसके बाद लिखेंगे respected sir, with due respect I beg to state that I have been suffering from a fever. मैं फीवर से सफ़र कर रहा हूँ, मतलब कि मैं, मुझे बुखार है फॉर द लास्ट 3 डेज। ठीक है, so I am not able to attend the school, kindly grant me 3 days leave from seven ten, सात अक्टूबर 2022। तो ये डेट अपने हिसाब से आप लिख सकते हैं, जिस तारीख को पेपर है उस हिसाब से आप मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि 12 को पेपर है आपका, तो आप लिख सकते हैं कि 9 से, ठीक है, या 8 से 9 तक, 8 से 11 तक, ऐसा 3 दिन की। ठीक है, थैंक यू, यहाँ पर थैंक यू लिखना है, योर ओबीडिएंटली, यहाँ पर आपका आ, नाम आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद रोल नंबर आप यहाँ पर लिख देंगे, लिखना चाहें तो। तो इस प्रकार से एप्लीकेशन लिखी जाती है, इस प्रकार से ये आपका एक क्वेश्चन हुआ। ठीक है, सेकंड देखिए, यू आर अमित गुप्ता, इस प्रकार से भी एप्लीकेशन आती है कि इसमें आपको नाम इसी में दिया जाता है एप्लीकेशन में, you are Amit Gupta studying in government H S S Rewa, इसमें स्कूल का नाम भी दिया जाएगा, आपको अपने स्कूल का नाम नहीं लिखना रहेगा, इसमें जो दिया जाता है वो लिखना रहता है। ठीक है, write an application to your principal to issue transfer certificate as your father has been transfer to Shivpuri. आपके फादर कुछ भी जॉब में है, उनका ट्रांसफ़र हो गया है, तो आपको ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट बनाना है स्कूल का। ठीक है, तो आप वहाँ पर एडमिशन ले सकें जहाँ पर आपके फादर का ट्रांसफ़र हुआ है। ठीक है, तो इस प्रकार से ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट की एप्लीकेशन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और आती है एग्जाम में, बहुत बार पूछी गई है। देखिए यहाँ पर लिखेंगे टू द प्रिंसिपल गवर्नमेंट, देखिए स्कूल का नाम यहाँ पर जो दिया है इसमें वही आपको उतार देना है। यहाँ से देखिए government H S S Rewa, ठीक है, ये आपने लिख दिया। सब्जेक्ट लिखेंगे an application for school leaving, school transfer certificate. ठीक है, तो ये ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट के लिए एप्लीकेशन है, तो इसमें हमने लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पर लिखेंगे रिस्पेक्टेड सर, और इसमें लिखेंगे I beg to say that I am a regular student of ninth A in your school as my father has been transfer from Rewa to Shivpuri, therefore I kindly request you to issue me my transfer certificate at the earliest so I make take further admission, ठीक है, इसलिए मैं वहाँ पर एडमिशन ले सकूँ। Thanking you sir your faithfully, और यहाँ पर नाम अमित गुप्ता का लिख देंगे क्योंकि क्वेश्चन में आपको अमित गुप्ता दिया गया है। डेट लिख देंगे यहाँ पर, जिस भी डेट को आप एप्लीकेशन लिख रहे हैं, जिसमें अक्टूबर 2022 लिखी है, लेकिन आप लोग लिख देंगे जिस तारीख को आपको पेपर में एप्लीकेशन लिख रहे हैं उसकी डेट डाल देंगे, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यू आर राहुल रेसिडिंग, देखिए मैंने यहाँ पर तीन बताए हैं आपको, ठीक है, एक टीसी की, एक छुट्टी की, और एक ये लेटर है आपका योर सिस्टर्स मैरिज सेरेमनी, ठीक है, विद सिस्टर मैरिज वाला एक लेटर आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आता ही है, ठीक है। तो इसमें देखिए यू आर राहुल, देखिए आप राहुल हो, residing at four thirty two by four behind government hospital Bhind, write letter to your friend inviting him to attend your sister's marriage ceremony, ठीक है, अपने दोस्त को इनवाइट करना है आपको, ठीक है, और आप कहाँ पर रह रहे हैं, आपका यहाँ पर एड्रेस वगैरह दिया है, तो ये इसको वैसे ही लिखना होता है। देखिए ये आपने जैसे कि इसमें चार सौ बत्तीस बटे चार लिखा है तो ये आपने लिख दिया इसमें, ठीक है। उसके बाद देखिए बिहाइंड द गवर्नमेंट हॉस्पिटल, इसको यहाँ पर ज्यों का त्यों उतार दिया, उसके बाद भिंड लिख दिया नीचे, ठीक है। इतना लिखने का भी आपको एक नंबर मिल जाता है, ठीक है, क्योंकि ये तो आप उसी में से लिख देंगे ये सब, ठीक है। तो ये यदि आपको कुछ भी नहीं बन रहा है, इतना भी लिख के आ जाते हैं तो एक नंबर तो आपको मिल ही जाता है, ठीक है। एप्लीकेशन तीन चार नंबर की होती है तो नंबर बटे रहते हैं, एक, एक नंबर आपको एड्रेस लिखने का मिल जाता है, एक नंबर आपको ये बॉडी लिखने का मिल जाता है, ठीक है, ये इतना लिखने का, और इसका दो मिलता है, इसका एक मिल जाता है, ऐसे बटे रहते हैं नंबर, ठीक है, यदि चार नंबर का है तो। तो इसलिए आप यदि इतना भी लिखते हैं तो इतना ज़रूर लिख के आएँ, छोड़ के ना आएँ, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर डेट डाल देंगे, ये डेट डाल दी इसमें। उसके बाद देखिए डियर सूरज, ठीक है, जो भी आपका फ्रेंड है जो भी है उसका आप नाम लिख सकते हैं यहाँ पर। I am sorry because I have not been return you for long, मैंने आप तुम्हें बहुत दिन से पत्र नहीं लिखा है। हाउ ऑल आर देयर, वहाँ पर कैसा है सब कुछ। I was about to come by personal but there is a lot of mess in here and I am hardly free for myself. मैं वहाँ आना चाहता था लेकिन मैं नहीं आ पा रहा हूँ, तो इस प्रकार से लेटर लिख रहा हूँ। तो ये आपको देख लेना है अच्छे से, उसको अच्छे से लर्न कर लीजिए, आप याद कर लीजिए, ठीक है। तो ये कैसे लिखा जाता है, ठीक है। उसके बाद योर लविंगली राहुल, यहाँ पर आपको इसमें जो एग्जाम पेपर में आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा नेम वही लिखना है, ठीक है। उसके बाद देखिए वंडर ऑफ साइंस का निबंध, ठीक है, बहुत आता है आपका नाइन्थ क्लास में। तो ये देखिए वंडर ऑफ साइंस का निबंध है। इंट्रोडक्शन, सबसे पहले इंट्रोडक्शन, इसमें देखिए चार पांच हेडिंग रहती हैं, वो आपको लिखनी होती हैं। तो ये हेडिंग पहली है, we are living in the age of science, it has made our life easier and comfortable, science plays an important role in imagination of man true ठीक है। मैन की जो इमेजिन इमेजिनेशन है, जो हम सोचते हैं वो साइंस ने सही करके दिखाया है, ठीक है। जैसे हम सोचते थे कि क्या ऐसा हो सकता है कि हम एक जगह से दूसरी जगह बात कर सकते हैं, तो ऐसा सोचा तो ऐसा सही में हो गया, साइंस ने ये करके दिखाया है, ठीक है। मोबाइल वगैरह चलने लगे अब, तो ये देख सकते हैं। इंट्रोडक्शन हो गया आपका, साइंटिफिक इन्वेंशंस हो गए, ठीक है, वैज्ञानिक आविष्कार जो होते हैं, इसमें देखिए TV, radio, motor cars, scooters, railway engine, airplanes, ये तो इसमें लिखना है आपको, ठीक है। तो पूरा हेडिंग आपको अच्छे से लिख लिख कर प्रैक्टिस करना है, याद करना है अच्छे से, ठीक है। ज़्यादा बड़ा लग रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, थोड़ा इसको छोटा भी कर सकते हैं, जैसे कि there are many scientific invention that have made our life comfortable, ठीक है, इतना आप लिख सकते हैं। उसके बाद लिख सकते हैं कि यहाँ से तो पूरा लिखना रहेगा आपको, electricity is the greatest invention of the science, it serves us in many ways, ठीक है, it it entertains with TV and radio, it runs trains, mills and factories, ठीक है। तो फैक्ट्रीज चल रही हैं इलेक्ट्रिसिटी से, बिजली से, ठीक है। तो इसमें क्या है कि जितने भी लाइंस लिखी हुई हैं वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो इसमें थोड़ा आप इसको पूरा लिखें तो ज़रूरी अच्छा रहेगा, ठीक है। Means of transport and communications इसमें देख सकते हैं, संचार के साधन एवं परिवहन में, मेडिसिन एंड सर्जनी सर्जरी, ठीक है, सर्जनी नहीं सर्जरी, मेडिसिन एंड सर्जरी में क्या दवाइयाँ और सर्जरी, दवाइयाँ जो साइंस ने बनाई, कंप्यूटर डिसएडवांटेज, हानियाँ क्या हैं हमें विज्ञान से, कंक्लूजन देख सकते हैं। इस प्रकार से ये छोटे छोटे हेडिंग्स हैं, आप अच्छे से इनको लिख लीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। मेडिसिन सर्जरी ये फिर से आ गया इसमें भैया। देखिए अब देखिए सेक्शन सी हम बता दें आपको, सेक्शन सी ग्रामर आता है। अब ग्रामर में फिल इन दी ब्लैंक्स आते हैं और सेंटेंस चेंज करने के लिए आते हैं कि इसको प्रेजेंट एंड डेफिनेट दे दिया तो बोला प्रेजेंट कंटिन्यूस में चेंज कीजिए, ऐसे आते हैं। तो अभी मैं आपको ये बता देता हूँ फिल इन दी ब्लैंक्स, ठीक है, इस टाइप के आते हैं। देखिए पहला है the sun rises in the east, तो सन के आगे, ठीक है, ए एन दा का प्रयोग आपको हमेशा याद रखना चाहिए, तो इसमें दा आता है, ठीक है। सन जो कोई भी नक्षत्र वगैरह रहते हैं, जैसे सन है, मून है, या कोई नक्षत्र है, अर्थ है, ठीक है, ग्रह हैं, तो इनके आगे क्या आता है, दा आता है, ठीक है, हमेशा आएगा। तो the sun rises in the east. I did not buy some mangoes, any mangoes, ठीक है, तो इसमें आएगा I did not buy any mangoes, ठीक है। ही इज़, अब देखिए इंजीनियर है तो इसमें देखिए, इसमें ए एन दा का प्रयोग ऐसे होता है, इंजीनियर है तो इसका हम उच्चारण करेंगे तो इंजीनियर ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। और इंजीनियर में ई क्या है, ई क्या है, एक स्वर है कि व्यंजन है, ये स्वर है, हिंदी वर्णमाला का हमें देखना होता है, ये स्वर है। जब स्वर आए तो एन आता है हमेशा, ठीक है, तो इसमें एन आएगा, तो ही इज़ एन इंजीनियर ऐसे देख लेना है आपको, ठीक है।
उसके बाद देखिए we went to watch the movie yesterday, ठीक है, तो ये पास्ट का है तो इसमें वेंट आएगा, सेकंड फॉर्म लगती है। There is not much water in the pool, ठीक है, इसमें मच आएगा। They have completed their work, इसमें हैव आ जाएगा, ठीक है। प्रेजेंट वो टेंस के हिसाब से देखना होता है, जैसे कि इसमें ये परफेक्ट का बन रहा है, प्रेजेंट परफेक्ट, थर्ड फॉर्म लगी हुई है तो इसमें हैव लगता है, यदि कोई बहुवचन है तो दे बहुवचन होता है, ठीक है। Christmas is celebrated on fifteenth December, इसमें ऑन आ जाएगा, ठीक है। How many pages did you read, इसमें मैनी आ जाएगा, इसमें मैनी, ठीक है। जैसे हम चीज़ों को गिन सकते हैं, जैसे एक दो तीन चार ऐसे, तो उसमें मैनी आता है। जैसे मच है उसमें कोई मात्रा वगैरह होती है, जैसे पानी की मात्रा हो गई तो उसके लिए मच लगाते हैं, ठीक है। The rainy season stars start, जो रेनी सीजन है, बारिश का सीजन है, स्टार्ट बिफोर द समर, ठीक है। जो बरसात का सीजन है, नहीं आफ्टर द समर, नहीं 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 नहीं, हाँ आफ्टर आना चाहिए, समर वेकेशन जो होती है छुट्टी, तो आफ्टर आएगा इसमें, ठीक है। आफ्टर, ठीक है, आफ्टर मतलब बाद में, जो रेनी सीजन है वो गर्मियों के बाद में आता है, ठीक है। Hindi is the official language of Madhya Pradesh, इसमें इज आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको थोड़ा देखना होगा, थोड़ा प्रैक्टिस करनी होगी जिससे आपसे ये बनने लगे, ठीक है। Sharad dash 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 watching TV when the power went off, जिसमें आ जाएगा was, Sharad was watching TV when the power went off, ठीक है। इसमें शरद एक व्यक्ति है, उसके लिए वाज आ जाएगा इसमें। He is an American but his wife is, देखिए यहाँ पर यूरोपियन है, यूरोपियन ऐसा लिखेंगे हम, इसका उच्चारण करेंगे तो या यार इसमें या है, या का मतलब क्या, ये ये एक स्वर, ये व्यंजन है, ठीक है। तो हिंदी का ये व्यंजन है, अब व्यंजन है तो इसमें ए आएगा, ठीक है। तो he is an American but his wife is a European, ठीक है, ऐसा। उसके बाद honesty is the best policy, ठीक है। ऑनेस्टी क्या है, ऑनेस्टी मतलब ईमानदारी, सर्वश्रेष्ठ नीति है, सर्वश्रेष्ठ मतलब सबसे बेस्ट, तो बेस्ट के आगे हमेशा दा आता है, याद रखना आप लोग, ठीक है। Walk carefully otherwise you will fall down, ठीक है, इसमें अदरवाइज आ जाएगा क्योंकि वॉक मतलब होता है चलो, केयरफुली मतलब ठीक से चलो, अन्यथा, अदरवाइज यानी अन्यथा, यू विल फॉल डाउन, आप गिर जाओगे। उसके बाद देखिए इफ़ अनलेस का प्रयोग करना है। देखिए अनलेस और इफ़ का क्या, इफ़ का मतलब होता है यदि और अनलेस का मतलब होता है यदि नहीं, ठीक है। हिंदी मतलब मैं बता रहा हूँ आपको समझना, वाक्य यदि समझ में आ रहा है तो आप आसानी से कर लेंगे ये। इफ़ सी वर्क हार्ड, यहाँ पर यदि वो अच्छी मेहनत करते, करती है, हार्ड मेहनत करती है, शी विल फेल, तो ऐसा तो है नहीं कि वो मेहनत करे और फेल हो जाए, तो इफ तो नहीं आएगा। अब यदि नहीं किसका मतलब होता है, अनलेस का। तो यदि हम यहाँ पर यदि नहीं लगाते हैं, यदि नहीं मतलब अनलेस लगाते हैं, तो हमारा ये वाक्य ठीक बैठेगा। अनलेस शी वर्क्स हार्ड, यदि नहीं वह मेहनत करेगी, शी विल फेल, वह फेल हो जाएगी। हाँ, तो ये सही बैठ रहा है, तो इसमें अनलेस आएगा, ठीक है। तो ऐसा हमें देख लेना है कि क्या आएगा इसमें, ठीक है, अनलेस आएगा इसमें। Anita is taller than Sanjay, इसमें देन आ जाएगा, ठीक है। देन अनीता जो है वो लंबी है संजय से, से किसी की जब कंपैरिजन करते हैं हम इसमें डिग्री में, तो इसमें देन आ जाएगा। उसके बाद देखिए अठारह क्वेश्चन है, how much water is left in the bottle, इसमें मच आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि बॉटल को हम गिन नहीं सकते हैं, मच मात्रा के लिए आता है, ठीक है। वी नीड सम मनी, ठीक है, यहाँ पर सम मनी आ जाएगा, ठीक है। May I take your pen, इसमें मे आ जाएगा। मे किसी से परमिशन जब लेते हैं, जैसे हम बोलते हैं may I come in sir, may I come in ma'am, तो उनसे हम परमिशन ले रहे हैं। किसी का भी हम पेन ले रहे हैं तो उसका हम उसकी परमिशन लेंगे, तो इसमें मे आएगा आगे, ठीक है। May I take your pen, मैं आपका पेन ले सकता हूँ ऐसा, ठीक है। <laughs> अगला क्वेश्चन देखिए, Ravan was killed by Ram, Ravan को किसने मारा था? राम ने, तो इसमें बाय, बाय मतलब के द्वारा। अगला है we we were making kites when father arrived, ठीक है, इसमें अराइव्ड आ जाएगा। He went to become an engineer, ठीक है, बिकम आ जाएगा इसमें। ही वांटेड टू, वह चाहता है, टू बनना, ठीक है, बिकम मतलब बनना, एन इंजीनियर, इसमें बिकम आ गया। तो इस प्रकार से देखिए हमने ये आपके सभी क्वेश्चंस देख लिए हैं। अब जो कुछ क्वेश्चंस आपके हैं, ठीक है, जो टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। तो इन सभी क्वेश्चन को अच्छे से कंप्लीट कीजिए, डेफिनेटली आपके कई सारे प्रश्न इसमें से डायरेक्ट ही आ जाएंगे और कुछ जो प्रश्न होंगे वह आपको ऐसे मिलेंगे कि इसी पैटर्न पर होंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि वीडियोस आपको इस प्रकार से मिलते रहें। Thanks for watching.